हेलो एवरीवन, आज हम बनाएँगे sahjan ke patte का chutney. ये चटनी लाजवाब बनता है और झटपट बनता है। sahjan ke patte का आप कई बार दाल बनाकर खाए होंगे, सब्जी बनाकर खाए होंगे, पकौड़ी बनाकर खाए होंगे, इसके फल का भी सब्जी बनाए होंगे, लेकिन पत्तों का इस तरह से एक बार चटनी बना के खाइए, उम्मीद है आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसका चटनी बनाने के लिए सहजन का पत्ता ले लिए हैं और इन्हें तोड़ लेंगे। पत्तों को डंठल से अलग कर लेंगे, ऊपर का डंठल पकड़ेंगे और नीचे की तरफ खींच के इनके पत्तों को तोड़ के रेडी कर लेंगे। देखिए सभी पत्ते टूट गए हैं जितना हमको चटनी के लिए चाह रहा था। अब इन पत्तों को हम धो लेंगे, बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। दो तीन पानी धो लेना है जिससे कि इसमें जो धूल गर्दा हो वो निकल जाए। सहजन का पत्ता हमारे पेट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसका जितना तारीफ़ की जाए उतना कम है। तो इस तरह से देखिए सभी पत्ते झटपट टूट गए हैं। इन्हें स्ट्रेनर में निकाल ले रहे हैं जिससे कि इसका पानी छन जाए। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर पैन गरम होने के लिए रख देंगे। पैन गरम हो गया, एक टेबल स्पून इसमें सरसों का तेल डाल दिए। आप जो तेल खाना पसंद करें उसे डाल दीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखे हैं। तेल गरम हो गया, तीन चार कली लहसुन छिल के डाल दिए। एक हरी मिर्ची लाल हो गया था उसे तोड़ के डाल दिए। एक छोटे साइज़ का कटा हुआ प्याज डाल दिए। प्याज को बराबर चलाते हुए एक डेढ़ मिनट तक फ्राई कर लेना है, बहुत देर तक फ्राई नहीं करना है। तो झटपट प्याज फ्राई हो गया है, बस इतने ही फ्राई हमको चाहिए। एक छोटे साइज़ का कटा हुआ टमाटर भी डाल देंगे और इन्हें भी कुछ देर तक पका लेंगे जिससे कि टमाटर सॉफ्ट हो जाए। डेढ़ दो मिनट में टमाटर देखिए सॉफ्ट हो गए हैं। जो पत्तों को हम सहजन के तोड़ के रखे थे धो के, उन्हें भी इसमें डाल देंगे और दो तीन मिनट तक इन्हें भी पका लेना है। नमक अपने टेस्ट अनुसार आधा चम्मच डालिए या कम ज़्यादा कर सकते हैं, हम आधा चम्मच डाल दिए हैं। नमक भी मिक्स कर लेंगे और पत्तों को थोड़ी देर पका लेंगे। थोड़ी देर में देखिए पत्ते पक गए हैं इस तरह से। अब गैस को बंद कर देंगे। इन पत्तों को टमाटर के साथ जो सभी चीज़ों के साथ पकाए हैं इस तरह से प्लेट में निकाल देंगे। ये ठंडा हो जाएगा तब इसे हम पीसेंगे। पत्तों को निकाल के देखिए इस तरह से फैला ले रहे हैं। गरम-गरम नहीं पीसेंगे, ठंडा होने पर ही इन्हें हमें पीसना है।
तो sahjan ke patte शुगर के पेशेंट के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। अब ये ठंडे हो गए हैं, हम मिक्सर जार में डाल लेते हैं। मोरिंगा के पत्तों का सलाद भी बनाकर खाते हैं, डाइजेशन में भी फ़ायदेमंद होता है। मोटापे से, हाई बीपी से परेशान लोगों के लिए भी मोरिंगा का पत्ता फ़ायदेमंद होता है। अब एक छोटा बट्टी गुड़ कूट के इसमें डाल दिए, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। दो तीन पीस इमली का चिया लिए हैं, बीज को हटा दिए हैं और खाली पल्प को मिक्सर जार में डाल दिए। इन्हें देखिए पीस के रेडी कर लिए हैं, बहुत बारीक सा नहीं पीसे हैं, हम दरदरा सा पीसे हैं, आप चाहें तो महीन सा पीस सकते हैं। तो ये चटनी पीस गई है, अब इसमें हम तड़का लगाएंगे। आप चाहें तो बगैर तड़का लगाए भी चटनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तड़का लगाने में बहुत समय नहीं लेता है। अब तड़का लगाने के लिए गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर फ्राई पैन गर्म होने के लिए रख दिए हैं। इसमें सरसों का तेल एक टेबल स्पून डाल दिए। अब गैस को बंद कर दिए। जब ऑयल गर्म हो गया, चौथाई चम्मच सरसों डाल देंगे ऑयल में। करी पत्ता तीन चार पीस डाल दिए। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। ध्यान रहे कि गैस को बंद करके ही सभी चीज़ों को डालना है, नहीं तो जलने लगेगा। अब तड़का चटनी के ऊपर डाल दिए। इस तरह से तड़के वाली चटनी बन के तैयार हो गई है। इसे आप रोटी चावल के साथ खाइए, दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। खाने में लाजवाब होता है। जिस समय चाहे इस चटनी को आप बनाकर खा सकते हैं। ये हेल्दी टेस्टी चटनी खाने के लिए रेडी है। तो इस तरह से एक बार टेस्टी मुरंगे के पत्ते का चटनी आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, like share comment करिए। Thank you watching for this video.